दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले top four tablet for study, वो भी जो कि पंद्रह हजार रुपए तक के बजट में आते हैं। और दोस्तों ये सारे टैबलेट चूज करते टाइम मैंने कुछ चीजों को ध्यान में रखा है जो कि स्टडी के लिए टैबलेट में होना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और ये रिक्वायरमेंट है फर्स्ट स्क्रीन साइज जो कि 10 इंच या उससे ज्यादा होना चाहिए, जो कि टैबलेट में पीडीएफ पढ़ने के लिए मस्ट रिक्वायरमेंट। और दूसरा टैबलेट की बैटरी कैपेसिटी जो कि कम से कम सेवन थाउजेंड एमएएच होनी चाहिए ताकि सिंगल चार्ज में आप टैबलेट से लंबे टाइम तक पढ़ सको। और तीसरा स्पीकर जो कि कम से कम चार स्पीकर टैबलेट में होना चाहिए ताकि आप ऑनलाइन क्लासेस लाउड और क्लियर साउंड के साथ में डायरेक्टली टैबलेट से ही ले सको, आपको ज्यादा टाइम तक ईयरफोन ना लगा के रखना पड़े ताकि आपके कान खराब ना हो। और इन सभी टैबलेट्स के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए, तो आप वहां से जाके इनको देख सकते हो। स्टार्ट करते हैं अपने नंबर फोर टैबलेट के साथ में, और ये है Lenovo Tab M11। दोस्तों ये टैबलेट आता है 11 इंच की फुल एचडी डिस्प्ले के साथ में, जिसमें आप आराम से अपने पीडीएफ या फिर न्यूज़पेपर बड़ी स्क्रीन में पढ़ पाओगे। और इस टैबलेट में आपको मिलेंगे क्वाड स्पीकर यानी कि चार स्पीकर, वो भी डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ, ताकि आप लाउड क्लियर साउंड में अपनी ऑनलाइन क्लासेस ले पाओगे और बाकी वीडियोस देख पाओगे। और दोस्तों इस टैबलेट में आपको दी गई है सेवन थाउजेंड फोर्टी एमएएच की बड़ी बैटरी, जिससे आप सिंगल चार्ज में लंबे टाइम तक इस टैबलेट से आराम से पढ़ पाओगे। और दोस्तों इस टैबलेट में आपको मिलेगा एंड्रॉइड 13 का ऑपरेटिंग सिस्टम, उसके साथ मिलेगी फोर जीबी की रैम और वन ट्वेंटी एट जीबी की स्टोरेज, जिसको आप एक्सटर्नल एसडी कार्ड लगा के वन टेराबाइट यानी वन थाउजेंड ट्वेंटी फोर जीबी तक और बढ़ा सकते हो। और दोस्तों इस टैबलेट में आपको फ्रंट साइड में 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा और रियर साइड में 13 मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा, जिससे आप अपने नोट्स स्कैन करना चाहो आराम से कर सकते हो, ऑनलाइन क्लासेस में अपना फेस दिखाना चाहो आराम से दिखा सकते हो। और दोस्तों इस टैबलेट में आपको मिलेगा MediaTek Helio G eighty eight processor. और दोस्तों उसके साथ में इस टैबलेट में आपको मिलता है hardware based low blue light का फीचर, जिससे कि आप लंबे टाइम तक जब इस टैबलेट से पढ़ोगे तो आपकी आंखों पे ज्यादा जोर नहीं पड़ेगा। अब दोस्तों बात करते हैं हमारे नंबर थर्ड टैबलेट की, वो है Redmi Pad SE। दोस्तों इस टैबलेट में आपको मिलेगी 11 इंच की full HD plus display. Full HD plus का मतलब इसमें जो रेजोल्यूशन मिलता है वो मिलता है 1920 इंटू ट्वेल्व पिक्सल का रेजोल्यूशन। इस टैबलेट में भी आपको क्वाड यानी कि चार स्पीकर मिलेंगे, जिनमें डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। क्रिस्टल क्लियर और लाउड साउंड के साथ आप अपनी क्लासेस ले पाओगे। ऑपरेटिंग सिस्टम जो आपको इस टैबलेट में मिलेगा वो मिलेगा एंड्रॉइड 14, और उसके साथ में इस टैबलेट में एट थाउजेंड एमएएच की बड़ी बैटरी मिलेगी। एक बार चार्ज करो और पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, पढ़ते रहो। इस टैबलेट में आपको सिक्स जीबी की रैम देखने को मिलेगी, उसके साथ में वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज मिलेगा इनबिल्ट, जिसको आप वन टेराबाइट तक एक्सटर्नल स्टोरेज बढ़ा सकते हो एक्सटर्नल एसडी कार्ड लगा के। फ्रंट कैमरा जो इस टैबलेट में मिलेगा वो मिलेगा फाइव मेगापिक्सल का और रियर कैमरा मिलेगा एट मेगापिक्सल का, जिससे आप अपने नोट्स को आराम से स्कैन कर सकते हो। मेरी मानो तो मैं पर्सनली कभी टैबलेट के कैमरा को यूज करता ही नहीं हूं, तो मेरे हिसाब से इसका कोई ज्यादा फर्क पड़ता ही नहीं है। और दोस्तों इस टैबलेट में जो प्रोसेसर आपको मिलता है वो मिलता है स्नैपड्रैगन का six eighty octa core processor.
जितने भी टैबलेट इस लिस्ट में बता रहा हूँ उन सब में इतनी कैपेसिटी का प्रोसेसर तो आराम से, जिससे आप आराम से अपनी पढ़ाई के सारे काम कर पाओगे, चाहे वीडियो देखना हो, चाहे पीडीएफ पढ़ना हो, चाहे online classes लेनी हो। तो सेकंड नंबर पे जो टैबलेट आता है वो आता है लेनोवो का M ten full H D plus third generation का टैबलेट। इस टैबलेट में आपको मिलेगा 10.61 इंच का 2K display, जो कि पढ़ने के हिसाब से बहुत बढ़िया डिस्प्ले है। इस टैबलेट में भी आपको क्वाड स्पीकर यानी चार स्पीकर मिलेंगे, जिनमें डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिलेगा, क्रिस्टल क्लियर और लाउड साउंड के लिए। इस टैबलेट में भी आपको मिलेंगे चार स्पीकर यानी क्वाड स्पीकर, जिससे आप आराम से अपनी online classes ले पाओगे टैबलेट से ही डायरेक्टली एकदम अच्छे क्रिस्टल क्लियर साउंड के साथ। और इसमें मिलता है डोल्बी एटमॉस का सपोर्ट भी, जिससे म्यूजिक भी सुनोगे तो उसमें भी मजा आने वाला है। ये टैबलेट दो वेरिएंट में मिल सकता है आपको, कई जगह पे ये फोर जीबी रैम के साथ मिल सकता है और कई जगह पे ये सिक्स जीबी रैम के साथ मिल सकता है। लेकिन स्टोरेज जो है वो इसमें वन ट्वेंटी एट जीबी के आपको मिलेगी, जिसको आप वन टेराबाइट तक एक्सटर्नल एसडी कार्ड लगा के बढ़ा भी सकते हो। टैबलेट आपको एंड्रॉइड 12 के साथ देखने को मिलेगा और उसके साथ में इसमें seven thousand seven hundred M H की बड़ी बैटरी मिलेगी, जिससे आराम से आप एक बार चार्ज करने के बाद लंबे टाइम तक पढ़ सकते हो, पढ़ सकते हो, पढ़ सकते हो। कैमरा की अगर बात करूं तो कंपनी ने फ्रंट साइड में और रियर साइड में दोनों साइड में 8 मेगापिक्सल का कैमरा दिया है, जो कि टैबलेट के हिसाब से एकदम बढ़िया है। और दोस्तों प्रोसेसर जो इस टैबलेट में मिलेगा वो मिलेगा स्नैपड्रैगन S D M six eighty processor, जो कि आपके पढ़ाई से रिलेटेड किसी भी काम को रुकने नहीं देगा। और बाकी टैबलेट्स की तरह इसमें भी लो ब्लू लाइट फिल्टर मिलता है हार्डवेयर बेस्ड, जिससे ज्यादा टाइम तक आप पढ़ोगे तो आपकी आंखों पर कम जोर पड़ेगा। अब बात करते हैं हमारे number one tablet for study under fifteen thousand rupees, और वो है realme pad 2। तो दोस्तों ये इस लिस्ट के सारे टैबलेट से सबसे बड़ी स्क्रीन साइज में मिलता है, वो है 11.5 इंच की स्क्रीन साइज में। और जो डिस्प्ले रेजोल्यूशन है इसका वो है 2K display, और साथ ही साथ में इसमें 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट भी मिलती है। इसमें भी आपको मिलेंगे 4 स्पीकर्स डोल्बी एटमॉस के सपोर्ट के साथ। टैबलेट सामने रखो, क्लास स्टार्ट करो, ईयरफोन लगाने की कोई जरूरत नहीं है। और ये टैबलेट आता है सिक्स जीबी रैम और वन ट्वेंटी एट जीबी की इंटरनल स्टोरेज के साथ में, जिसको आप एक्सटर्नल एसडी कार्ड लगा के बढ़ा सकते हो बाकी सारे टैबलेट्स की तरह। लेकिन इसमें आप स्टोरेज बढ़ा सकते हो 2 टेराबाइट तक, यानी कि 2048 गीगाबाइट स्टोरेज आप एक्सटर्नल एसडी कार्ड लगा के बढ़ा भी सकते हो। हालांकि पढ़ाई के लिए इतना कोई बढ़ाने वाला है मुझे नहीं लगता। ये टैबलेट एंड्रॉइड 13 ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आएगा और दोस्तों इसमें 8360 mAh की बहुत बड़ी बैटरी देखने को मिलेगी, जिसको एक बार चार्ज करोगे तो आराम से क्लास ले, पीडीएफ पढ़ो, न्यूज़पेपर पढ़ो, कुछ भी करना है वो करो, डिस्चार्ज नहीं होने वाला। इस टैबलेट में फ्रंट साइड में जो कैमरा दिया है वो दिया गया है 5 मेगापिक्सल का, और रियर साइड का कैमरा जो मिलेगा वो 8 मेगापिक्सल का मिलेगा। पढ़ाई से रिलेटेड सारे काम इनसे आराम से हो जाएंगे, टेंशन फ्री रहना। और दोस्तों इस टैबलेट में आपको देखने को मिलेगा मीडियाटेक जी नाइनटी नाइन प्रोसेसर। दोस्तों इस लिस्ट में मैंने जो सारे टैबलेट बताए वो सब के सब टैबलेट 15000 रुपीस के अंदर अंदर के बजट में अवेलेबल है।
और इससे आप ऑनलाइन क्लास ले सकते हो, पीडीएफ पढ़ सकते हो, प्रेजेंटेशन बनाना चाहते हो छोटा मोटा आराम से बना सकते हो विदाउट एनी प्रॉब्लम। लेकिन दोस्तों अगर आप अपने टैबलेट में स्मार्ट पेन की मदद से नोट्स भी लेना चाहते हो तो फिर आपको ये टैबलेट नहीं लेना चाहिए। स्मार्ट पेन से नोट्स लेने वाले टैबलेट्स के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई है, जिसका थंबनेल आपको ऊपर दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप वो पूरी वीडियो देख सकते हो। उस वीडियो को जरूर देखना अगर आप स्मार्ट पेन और नोट्स लेने वाला टैबलेट लेना चाहते हो। मैं गारंटी देता हूं उससे आपका पैसा बर्बाद होने से बच जाएगा। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना और सब्सक्राइब करना pandit project को, क्योंकि pandit project चैनल का एक ही प्रोजेक्ट है, आपको आपके पैसे की ज्यादा से ज्यादा वैल्यू मिले ऐसे प्रोडक्ट सजेस्ट करना। तो मैं टैबलेट्स, स्मार्टफोन और बाकी गैजेट्स का रिव्यू यहाँ पे बनाता रहता हूँ। Thank you very much for watching the video. जय सिया राम।